अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ अरीज और आप हैं इस वक्त मेरे YouTube channel Areej Shah novels पे। हाँ, मैंने कोई नई बात नहीं की, रोज़ यही बकवास करती हूँ क्योंकि ये पक गया है मेरे मुंह पर, जा ही नहीं रहा। जब भी मैं अपना फ़ोन उठाती हूँ ना, कोई भी वीडियो होना स्टार्ट, तो मैं यही बोलती हूँ, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ अरीज और आप देख रहे हैं Areej Shah Novels. तो आ, मेरा भाई कहता है ये तेरा लोगो इंट्रो बन गया। मैं कहा हाँ यार, यही मेरे मुंह में चला था। कहते हैं सबके बोरिंग होते हैं, तेरा बोरिंग तरीन है। मैं it's okay, मेरे रीडर गुजारा कर लेते हैं। <laughs> तो आज हम रीड करेंगे Junooniyat की एपिसोड नंबर 74। लेकिन उससे पहले आप लोग लाइक क्यों नहीं करते हो? Why are you not liking my post? आई मेरी इंग्लिश। आप लोग लाइक किया करो, कमेंट किया करो, ताकि मेरा दिल करे सरप्राइज़ एपिसोड लाने का। देखो नवा साल शुरू हो गया और मैंने Junooniyat में सिर्फ एक नहीं, संडे वाले सरप्राइज़ को छोड़कर एक सरप्राइज़ दिया। और मेरा भी दिल करता है यार सरप्राइज़ देने का, मेरा भी दिल करता है ज़्यादा लिखने का। आप लोगों का क्या दिल नहीं करता ज़्यादा पढ़ने का? आप लोगों को सरप्राइज़ अच्छे नहीं लगते? लगते हैं ना अच्छे, तो फिर किया करो कि बंदे का दिल करे सरप्राइज़ देने का, ठीक है ना? तो आज हम एपिसोड पढ़ेंगे 74 और रीडर कह रहे थे कि कभी उर्दू में भी बोल दिया करो, तो एपिसोड पढ़ेंगे चौहत्तर चौहत्तर चौहत्तर। मैंने पंजाबी में बोला है पर चल जाएगा, ठीक है ना? तो आज हम एपिसोड पढ़ेंगे चौहत्तर, तहरीर अरीज शाह, Junooniyat। <laughs> चलो हम शुरू करते हैं। अरे आओ खुदाश, बहुत खुशी की खबर है। तुम तो काफ़ी थके हुए लग रहे हो बेटा। मैं तो तुम्हें खुशखबरी सुनाने वाला था कि हरम पाकिस्तान आ रही है। इसने खुदाश को मन, इसने ये शाम को मना लिया है। वो इसे पाकिस्तान लाने पर तैयार हो गया है और इस घर में भी आ रहा है। मैं इतना खुश हूँ कि बयान नहीं कर सकता। वो दादा जान के कमरे में दाखिल हुआ तो दादा जान बेहद खुशी से बताने लगे, लेकिन इसकी तबीयत ख़राबी देखकर वो परेशान हो गए थे। दादा जान, ये तो बहुत ही खुशी की बात है, शुक्र है हरम वापस आ रही है, सबके लिए सरप्राइज़ हो जाएगा। वो बहुत खुश हुआ था। वो तो है खुदाश, लेकिन तुम्हारी तबीयत ज़्यादा ख़राब लग रही है। वो कुर्सी पर बैठा तो दादा जान इसके माथे को छूने लगे।
तुम्हें तो बहुत तेज़ बुखार हो रहा है, तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। मेरे ख़याल में थकावट की वजह से तुम्हारी तबीयत ख़राब हो रही है। नहीं दादा जान, इतनी भी तबीयत ख़राब नहीं है, बस हल्का सा बुखार है। मौसम चेंज हो रहा है शायद इस वजह से। आप परेशान मत हो, मैं मेडिसिन ले लूँगा। इसने मुस्कुराते हुए इन्हें मुतमईन किया था। हरम के वापस आने की वजह से वो इतने ज़्यादा खुश लग रहे थे कि अपनी तबीयत की वजह से वो उनको परेशान नहीं कर सकता था। हालांकि वो सुबह से ही अपनी तबीयत में ख़राबी महसूस कर रहा था। इसे बुखार वगैरह बहुत कम होता था, लेकिन जब होता तो बहुत शिद्दत पकड़ लेता था। कल रिदम की मेहंदी थी जो वो अपनी तबीयत की वजह से हरगिज़ ख़राब नहीं करना चाहता था। थोड़ी देर दादा जान के पास बैठने के बाद वो अपने कमरे की तरफ चला गया था। हरम के वापस आने की खबर इसके लिए भी बहुत अहम थी। यकीनन ये खबर इसकी शादीशुदा ज़िंदगी को ठीक कर सकती थी। वो कमरे में आया तो दीशम कहीं पर नहीं थी। तबीयत ख़राबी की वजह से इसमें इतनी हिम्मत ना थी कि वो इसे ढूंढ पाता, इसीलिए बेड पर लेटते हुए इसने थोड़ी देर आराम करना चाहा था। कुछ ही देर में वो नींद की आगोश में चला गया था। इसकी इसकी आंख खुली जब इसने अपने माथे पर किसी के नाजुक उंगलियों का लम्स महसूस किया था। इसने आंखें नहीं खोली थी, लेकिन अपने बेहद करीब इसकी आवाज़ सुनी थी। इन्हें तो बहुत तेज़ बुखार है, इन्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ऐसे तो सुबह तक इनका बुखार तेज़ हो जाएगा। मुझे दादा जान से बात करनी पड़ेगी। वो शायद कमरे से जाने वाली थी, लेकिन खुदाश इसे खुद से दूर नहीं करना चाहता था। इस वक्त इसे इसकी ज़रूरत थी। दीशम मत जाओ प्लीज़, मेरे पास रहो। इसने इसका हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में थामते हुए इसे रोक लिया। आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है खुदाश, आपको डॉक्टर की ज़रूरत है। मैं घर में सबको बताने जा रही हूँ ताकि वो लोग आपको डॉक्टर के पास लेकर जा सकें। इस तरह आपकी हालत मज़ीद बिगड़ जाएगी और फिर कल तो रिदम की मेहंदी है, आपको बहुत सारी तैयारियां करनी हैं। आपने बीमार आप बीमार नहीं हो सकते, वो इसे समझा रही थी, लेकिन खुद्दाश इसे जाने नहीं देना चाहता था। मुझे किसी डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ तुम्हारी ज़रूरत है। ना जाने तुम कब समझोगी, मुझे कब तुम्हें एहसास होगा कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारी ज़रूरत है। कब समझोगी मेरी मोहब्बत को दीशम, कब तुम्हें मुझ पर यकीन आएगा। इसे अपने करीब बिठाते हुए वो इसकी गोद में अपना सर रख चुका था। कब तुम्हें इस बात पर यकीन आएगा कि मैं मोहब्बत की मंजिलें तय करके अब इश्क के मकाम पर आ पहुंचा हूँ। कब तुम्हें यकीन आएगा कि मैं तुम्हें बेपनाह चाहता हूँ, तुम मेरी मंजिल हो। बचपन से लेकर जवानी तक मैंने अपनी ज़िंदगी का ऐसा कोई पल नहीं गुजारा जिसमें मैंने तुम्हें ना चाहा हो। तुम्हारी बदतमीज़ियाँ और बदलिहाज़ियाँ हर चीज़ नज़रअंदाज करते हुए सिर्फ़ और सिर्फ इस दिल को तुमसे मोहब्बत करने की इजाज़त दी है। तुम कुछ भी करो, तुमसे मोहब्बत में खुद्दाश काज़मी कभी पीछे नहीं हट सकता। तुम मेरी Junooniyat हो। खुदाश आपकी तबीयत ख़राब है, ये वक्त नहीं है इन सब बातों का। मेरे ख़याल में आपको डॉक्टर की ज़रूरत है, मेरी नहीं। इसका जज्बात लुटाता अंदाज़ दीशम को बुरी तरह कंफ्यूज कर रहा था। वो शख्स इस पर हर तरह का हक रखता था, लेकिन इसके बावजूद भी वो इसकी मर्ज़ी के बिना इसके करीब नहीं आता था। वो इसकी तरफ से किसी तरह की पेशकदमी का मुंतज़िर था। अगर वो चाहता तो लम्हे में अपने हकूक़ ले सकता था। वो सिर्फ़ और सिर्फ इसकी मर्ज़ी की खातिर ख़ुद अपने जज्बात पर न जाने कितने पहरे लगाए बैठा था। मेरा इलाज सिर्फ तुम हो। बस एक ही लम्हे में वो इसे अपने करीब खींचते हुए बेड पर गिरा चुका था और फिर अगले ही लम्हे इसे एहतजाज करने का मौका दिए बिना वो इसके दोनों बाजू को अपने हाथों में कैद कर चुका था। इसके हाथों की हथेलियों से फूटती गरमाइश से वो इसके बुखार तेज़ होने का अंदाज़ा लगा चुकी थी। खुद्दाश प्लीज़ छोड़ो मुझे।
छोड़ दो मुझे, ये क्या हो गया है आपको, पीछे हटें। वो मुज़ाहमत करने लगी थी, जबकि इसकी गर्म सांसों का लम्स अपनी गर्दन पर सिरकते महसूस करके इसकी रूह फना होने लगी थी। इसकी धड़कन तेज़ हो गई थी। खुदाश प्लीज़, वो इसे खुद से दूर करने की नाकाम कोशिश कर रही थी। इसके दोनों हाथ इसके हाथों में कैद थे। खुदाश प्लीज़ छोड़ दे मुझे। इसका हाथ अपनी करम कमर पर महसूस करते हुए वो तड़प कर इसे धक्का मार गई थी। खुदाश बेयकीनी से इसे देख रहा था। इसे इससे इस चीज़ की उम्मीद हरगिज़ ना थी। इसे खुद से वो इसे खुद से दूर करना चाहती थी, लेकिन क्यों? वो इसकी थी, सिर्फ और सिर्फ इसका हक था इस पर, तो क्यों वो इसे खुद से दूर करती थी? क्यों वो इस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ने देना चाहती थी? मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ दीशम, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। वो थक हार कर इससे अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा था। वो पहले भी हज़ार बार इसे एहसास दिला चुका था, लेकिन अब वो सचमुच में इसके साथ ज़्यादती कर रही थी। लेकिन मैं नहीं करती आपसे मोहब्बत, और ना ही मैं, और मैं ये भी जानती हूँ कि आपके दिल में भी मेरे लिए कोई मोहब्बत नहीं है। मेरे साथ ये रिश्ता मुकम्मल करने के बाद आप मुझे बेबस कर देना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि सबकी तरह मैं भी मुंह बंद करके बैठ जाऊं। आप चाहते हैं कि मैं भी आपके हुक्म की ग़ुलाम बन जाऊं, आपकी हवस का सामान बन जाऊं, आपके बच्चे पैदा करूं और मैं भी हरम का जिक्र ना करूं। अपने हाथों से अपनी बहन का कत्ल कर दिया आपने, और आप आप जानते हैं मैं इसके लिए कभी आपको माफ़ नहीं कर सकती। इसीलिए मेरे साथ इस तरह का ताल्लुक़ बनाकर आप चाहते हैं कि मैं खामोशी इख्तियार कर लूँ। ये आपकी मोहब्बत नहीं, हवस है। मोहब्बत के नाम पर आप मुझे इस्तेमाल करना चाह। वो और भी बोलना चाहती थी कि अगले ही लम्हे खुद्दाश ने इसे इतनी तेज़ी से खुद से दूर फेंका था जैसे वो कोई अछूत हो। इसकी आंखों में जलन हो रही थी। बुखार और गुस्से की शिद्दत से इसकी आंखें हद दर्जा सुर्ख हो रही थी। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, आज के बाद मुझे ये शक्ल मत दिखाना, निकल जाओ यहाँ से। अपनी मोहब्बत को इस्तेमाल करना मुझे नहीं आता दीशम। तुम्हें लगता है कि मैं अपने मतलब के लिए तुम्हारे जिस्म को यूज़ करूँगा?
और क्या कहा तुमने कि मेरे सामने बेबस ना हो, इसलिए मेरे साथ ये ताल्लुक़ नहीं बनाना चाहती, तो ये जो तुम सर उठा कर और इतनी अकड़ कर खड़ी हो ना, ये भी मेरी ही दी हुई छूट है। औकात क्या है तुम्हारी दीशम काज़मी, एक लम्हे में मसल कर रख सकता हूँ तुम्हारी ज़ात को, लेकिन खुद्दाश काज़मी तुम्हें अपनी मोहब्बत से जीतना चाहता था। अब तक मैं तुमसे इस रिश्ते को मुकम्मल करने की डिमांड इसलिए नहीं कर रहा था क्योंकि मुझे लगता था कि तुम मुझे समझोगी, मेरी मोहब्बत को समझोगी। मुझे लगता था मेरी दीवानगी, मेरा जुनून तुम्हें मेरा कर देगा, लेकिन मैं गलत था, बहुत गलत था। मैं मैं अपने जज्बात तुम जैसी लड़की पर ज़ाया कर रहा था और लानत है मुझ पर। अरे जाओ, खुद्दाश काज़मी आज से, अभी से अपने दिल से तुम्हारे लिए आई हर हसरत को दफनाता है। तुम जो कर सकती हो वो करो। मैंने कहा था पछताओगी तुम, अब तुम्हारे पछताने का वक्त आ गया है। तुम्हें खुद्दाश काज़मी की मोहब्बत नहीं चाहिए तो जाओ, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। आज से मुझे भी तुम्हारी ज़रूरत नहीं। वो इसके हाथ पकड़ता इसे इस कमरे से धक्के मार कर बाहर कर चुका था। तलाक चाहिए थी ना तुम्हें मुझसे, जाओ जाकर दादा जान को कह दो मैं तुम्हारी बात मानने को तैयार हूँ। मुझे लगा था मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ आकर मैं बेबस हो जाता था। लेकिन अब तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी होगी। आज से मैंने तुम्हारी आरज़ू अपने दिल से मिटा दी है। जाओ दीशम काज़मी, तुम एरियाँ रगड़ते आओगी तब भी खुद्दाश काज़मी तुम्हें कभी कबूल नहीं करेगा। तुम मेरी मोहब्बत को हवस का नाम देकर तुमने अपना मकाम खो दिया है। अब से तुम भी मेरे लिए खास नहीं, बहुत आम हो गई हो, बहुत आम हो तुम। खुद दीशम खुद्दाश काज़मी, बल्कि नहीं, तुम जैसी लड़की के साथ मैं अपना नाम लगाना भी पसंद नहीं करता। तुम जो कल थी वही आज भी हो। वो गुस्से से कहता इसके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर चुका था, जबकि वो कितनी ही देर खड़ी इस बंद दरवाजे को देखते रही। न जाने क्यों इसके दिल को अजीब सी बेचैनी होने लगी थी। वो खुद्दाश काज़मी से ऐसी उम्मीद नहीं रखती थी। वो इसे अपने कमरे से धक्के मार कर निकाल रहा था। वो जल्दी ही इसे इसकी मर्ज़ी का फ़ैसला सुनाने वाला था। इसे तो खुश होना चाहिए था। वो ख़ुद भी एक फ़ैसले पर आ पहुंचा था, लेकिन न जाने क्यों इसे किसी तरह की खुशी नहीं हो रही थी, बल्कि वो अपने अंदर एक खालीपन सा महसूस कर रही थी। लेकिन जो भी था, वो हरम के कातिल के साथ सारी ज़िंदगी नहीं गुजार सकती थी। आज नहीं तो कल इसे तलाक के लिए मजबूर कर देने वाली थी। अच्छा ही था कि इसने खुद ही कोई ना कोई फ़ैसला कर लिया था, वो इसके लिए आसानी कर दी थी। अब मुझे किसी भी मामले में अब वो किसी भी मामले में इसकी पाबंद नहीं रही थी।
वो अपने कमरे में आकर सोने की कोशिश करने लगी, लेकिन नींद इससे कोसों दूर थी। खुदाश की बातें याद करते वो मुसलसल करवट बदल रही थी। इसकी तबीयत ख़राब थी। हो सकता है इसने तबीयत ख़राबी में बेजारी की वजह से वो सब कुछ बोल दिया हो, लेकिन वो इतनी हद तक तो फिर भी नहीं जा सकता था। अगर वो सच में इससे मोहब्बत करता था तो वो तलाक का सोच भी कैसे सकता था। लेकिन इसने अपने अल्फाज पर गौर किया। इसने बहुत शर्मनाक बातें की थी इसके सामने। कोई भी मर्द अपनी ज़ात पर ऐसा इल्ज़ाम बर्दाश्त नहीं कर सकता, और वो तो इसकी बीवी होकर इसे हवस परस्त कह रही थी। इसे एहसास हो रहा था कि इसने बहुत गलत अल्फाज का इस्तेमाल किया था, लेकिन जब वो हरम के बारे में सोचती थी तब इसे अपनी यही बातें ठीक लगती थी। वो अपनी बहन का कत्ल करके इस हद तक पुरसकून था। इसे एहसास तक ना था कि वो इसकी लाडली थी। इसे देखे बिना वो खाना तक नहीं खाता था और वो इतना कदम बड़ा कदम उठा गया था। वो एक मासूम लड़की की जान लेकर आज़ाद घूम रहा था, तो वो इसे कुछ भी क्यों ना कहती। इसे हरम को इंसाफ दिलाना था, इसके कातिलों को जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाना था। इसे हरम के कातिलों से नफ़रत महसूस होती थी। बेशक वो इसका शौहर था, लेकिन था तो एक कातिल ही, और इसका ज़मीर इसे एक कातिल के साथ किसी तरह की हमदर्दी करने की इजाज़त नहीं देता था। दीशम बेटा, खुदाश कैसा है? सुबह इसकी आंख खुली तो वो फ्रेश होकर बाहर आ गई थी, जहां हर कोई किसी न किसी काम में मसरूफ़ था। घर में शादी की वजह से इसने भी आहिस्ता आहिस्ता ही सही लेकिन घर के कामों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। वो मुलाजिम से कुछ चीज़ें ऊपर नीचे करवा रही थी जब ताई अम्मी ने आकर इससे पूछा। मुझे नहीं पता ताई अम्मी, कल रात को तो इनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, लेकिन अभी का मैं नहीं जानती। आप खुद एक बार इन्हें देख आती तो बेहतर था। इसने बात घुमा फिरा कर की थी। तुम ठीक कहती हो, मैं खुद देख आती हूँ इसे। वो कहते हुए ऊपर की तरफ जाने लगी जब वो सीढ़ियों से नीचे उतरता नजर आया। खुदाश मेरी जान, तुम्हारी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तुम्हें बिस्तर से नहीं निकलना चाहिए था। हल्का सा बुखार है, इतनी भी तबीयत ख़राब नहीं है कि बिस्तर पकड़ कर बैठ जाऊं, और ये सारा कुछ मेरे ज़िम्मे है, मुझे बहुत कुछ करना है। अगर मैं बिस्तर से लग गया तो ये सारा काम कैसे होगा?
आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं और किचन में जाकर मेरे लिए पराठा बना दें ताकि मैं काम तब तक मैं काम करता हूँ। वो मोहब्बत से इनसे फरमाइश करते हुए तेज़ी से निकल गया था। इसने शायद इसे खड़े नहीं देखा था, तभी तो इसने इसकी तरफ ध्यान न दिया। ताई अम्मी आप आराम करें, मैं पराठा बना देती हूँ। नहीं मेरी जान, इसने बहुत दिनों के बाद मुझसे कहा है, शायद इसे मेरे हाथ का पराठा खाना होगा। तुम अपनी तैयारी करो, थोड़ी देर में रस्म शुरू हो जाएगी। वो मोहब्बत से इसका गाल छूते हुए किचन की तरफ चली गई, जबकि वो भी तैयार होने चली गई थी। एयरपोर्ट पर कदम रखते ही इसे यकीन आ गया था कि वो अपने मुल्क पहुंच चुकी है। वो इतनी ज़्यादा खुश थी कि कोई इंतहा न थी, जबकि मुसलसल इसके चेहरे पे आए रंगों को वो देख रहा था। इतनी खुश हो कि तुम्हें याद ही नहीं कि मैं भी यहाँ हूँ, वो शिकवा कर गया। अरे आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, कह सकते हैं, मैं क्यों भूलूंगी आपको? आप तो मेरे शोहर सर हैं, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, कसमें आप वर्ल्ड के बेस्ट शोहर, फ्रेंड और हस्बैंड हैं। I love you. वो इसके बाजू को पकड़कर जो मुंह में आया बोल गई। प्यार कौन सा वाला करती हो? इसके अंदाज पर वो मुतजस्सिस होकर पूछने लगा। कौन सा वाला प्यार का क्या मतलब है आपका? वो कंफ्यूज हो गई थी। साफ मतलब है मेरा, मैं पूछना चाहता हूँ कि तुम मुझसे कौन से वाला प्यार करती हो, हस्बैंड वाला, टीचर वाला या दोस्त वाला? तीनों। वो इसके सवाल को समझते हुए फ़ौरन बोली, तो फिर खाओ मेरे सर की कसम के हालात जैसे भी होंगे तुम मुझसे दूर नहीं जाओगी। वो अगले ही लम्हे इसका हाथ पकड़कर इसी का खेल इसी पर लुटाने लगा। वैसे मैं कसम पर यकीन तो नहीं रखती, कसम देना अच्छी बात नहीं होती, लेकिन फिर भी मैं आपके सर की कसम खाती हूँ कि मैं हालात जैसे भी हूँ कभी भी आपसे दूर नहीं जाऊँगी। आप मुझ पर यकीन कर सकते हैं। वो मुस्कुराते हुए बोली तो इसकी मुस्कुराहट पर यकीन करते हुए वो भी मुस्कुरा दिया। तुम इस बिल्ली को कपड़े क्यों पहना रही हो? दीदम बड़ी मुश्किल से आज काफ़ी दिन के बाद इसके कमरे में आई थी, वो भी ताई जान के मजबूर करने पर। कैटी, इसने एक लफ्ज़ी जवाब दिया जिसे दीदम हरगिज़ समझ ना पाई थी। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं तुमसे पूछ रही हूँ कि तुम इस बिल्ली, मेरा मतलब है कैटी को कपड़े क्यों पहना रही हो? इसके हाथ में चमकता चाकू देखकर इसने फ़ौरन अपनी बात बदली थी इसकी और इसकी बात को समझ भी गई थी, ताकि मेरी जान मेरी शादी पर बहुत प्यारी लगे। चलो कैटी बेबी, अब हमें पार्लर जाना है। वो मुस्कुरा कर कहती नीचे की तरफ जाने लगी, जबकि दीदम ये सोच रही कर इसके पीछे सोचते हुए इसके पीछे आई थी कि वो अपनी बिल्ली का क्या करवाने वाली है।
दीशम मेरा बच्चा, तुम भी चली जाती पार्लर, अच्छे से तैयार होकर आ जाती, लोग भी आना शुरू हो गए हैं। ताई अम्मी ने इसे सादा से घर में तैयार होने के बाद काम में मसरूफ़ देखकर कहा, नहीं ताई अम्मी, मैं कल जाऊंगी ना पार्लर, आज तो काफ़ी, आज तो बिल्कुल टाइम नहीं है, काम बहुत ज़्यादा है और सारे ही चले गए हैं, घर में किसी का होना तो ज़रूरी है ना, इतने सारे मेहमान आ रहे हैं। वो इन्हें मुतमईन करती मुलाजिम से बाकी काम का कहने लगी, जबकि इसका सारा ध्यान खुद दाश की तरफ था। वो इसे इस हद तक नज़रअंदाज कर सकता था, इस बात का अंदाज़ा इसे हर अब हुआ था। कल इसने इसके सामने बहुत बुरी बातें की थी और इसे इस बात का एहसास भी हो गया था। जो भी था, इसे इसके किरदार पर उंगली उठाने का कोई हक नहीं था। इसके पास आने के लिए अगर इस वो इसकी इजाज़त का मुंतज़िर था तो ये भी उसका एहसान था। वो इस पर हक जता सकता था, इसके साथ जो चाहे वो कर सकता था, लेकिन इसने कभी भी इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इसकी तरफ पेशकदमी ना की थी। वो इसे सॉरी बोलने का सोचते हुए इसकी तरफ जाने लगी। जो भी था, लेकिन इसके अल्फाज गलत थे। वो इसी एहसास के तहत इसकी तरफ कदम बढ़ाने लगी जब अचानक खुदाश को पीछे से आवाज़ सुनाई दी, भैयू। वो तेज़ी से भागती हुई आकर इससे लिपट गई थी, जबकि उसे अपने सीने से लगाता खुदाश जी उठा था। एक मिनट, मेरी गाड़ी ऊपर पहुंचने दो। यार ये गाड़ी ऊपर जा ही नहीं रही, गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई है। <laughs> तो कैसी लगी आप लोगों को आज की एपिसोड? लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। और अगर आपको सर, सरप्राइज़ चाहिए ना, कि मेरा भी दिल करता है कभी कभी सरप्राइज़ देने का, तो आप लोगों का भी करता होगा, तो अगर आप लोगों का सरप्राइज़ चाहिए ना तो लाइक करो ब्रोस, लाइक लाइक के बगैर कुछ भी नहीं मिलेगा। मैं कुछ बोलने वाली थी लेकिन मुझे भूल गया कि मैं क्या बोलने वाली थी, तो नहीं यार मुझे सच्ची में याद नहीं आ रहा। सच्ची बताऊँ बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। खैर आज की किस्त कैसी लगी, अब आगे क्या होगा, क्या लगता है आप लोगों को, मुझे ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे कल के एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अपनी राइट होते हैं इजाज़त, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।